अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो सभी लोग? तो गाइस आज मैं एक अलग टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ, अलग वीडियो बना रहा हूँ, गेमिंग वीडियो वगैरह नहीं बना रहा। आज मैं आपको बताने वाला हूँ how to improve writing skills. आप अपनी राइटिंग को कैसे और ज़्यादा अच्छा कर सकते हो। जैसे कि कुछ लोगों की राइटिंग है, ये प्रॉब्लम ना मेरे साथ भी होती थी, अभी दो तीन दिन पहले की बातें मेरे साथ भी बहुत होती थी कि ना मैं मैं इस काम करवा रही है बोर्ड पे, मैं इस काम करवा रही हूँ और मैं इतना स्लो स्लो रख लिख रहा हूँ और मेरी राइटिंग भी इतनी गंदी थी। मिस मुझे बोलती थी या तो तुम अपनी राइटिंग अच्छी साफ करो या तो तुम अपनी स्पीड बढ़ाओ, कर तुम काम तो गंदा ही करते हो। तो भाई फिर मैंने इन ट्रिक्स को अप्लाई किया जिससे मेरी राइटिंग हो गई एकदम अच्छी। तो गाइस अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो में। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ। आप बिल्कुल तेज़ तेज़ कैसे कर सकते हो काम, आप काम को तेज़ कैसे कर सकते हो? तो आपको अपने विड्थ को मूव नहीं करना है, हैंड को अपने मूव नहीं करना है, आपको अपने इसे मूव करना है। क्या हैंड ही होता है, इसे मूव करना है जि, जिससे आपकी राइटिंग अच्छी हो जाएगी और आप जल्दी लिखने लगोगे। लेकिन कुछ लोगों के साथ ये होता है कि वो स्टार्टिंग से ही हैंड से लिखते हुए आ रहे होते हैं इस तरह, तो वो ये काम नहीं कर पाते हैं। तो कोई मसला नहीं, वो हैंड से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इससे करोगे, ये इस तरह हैंड को नहीं हिलाओगे, इसे हिलाओगे, ये जो मैं हिला रहा हूँ इसे हिलाओगे, तो फिर आपकी राइटिंग तेज़ हो जाएगी, आपकी राइटिंग तेज़ हो जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, ये आप यूट्यूब पे कहीं पर भी जाकर सर्च कर लो, ये आपको मिल जाएगा। और मैं आप ही के फ़ायदे के लिए कह रहा हूँ, ये नहीं है कि मैं अपने चैनल पे व्यूज़ बढ़वाने के लिए कर रहा हूँ, लाइक बढ़वाने के लिए कर रहा हूँ, सब्सक्राइब बढ़ाने के लिए कर रहा हूँ, जो कि हर कोई करता है। लेकिन यार मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं तो आराम से वीडियो बनाऊँगा। अब मैं सब्सक्राइब, व्यूज़ या फिर इन सब चीज़ों के ऊपर मैं नहीं भागूंगा। अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो मैंने नीचे रेड कलर का बटन दिया वो उधर जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, आपकी मर्जी है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जैसे कि सुभान है, मेरा दोस्त सुभान, वो मेरी क्लास में पढ़ता है ऑब्वियसली, तभी हम दोनों आपस में फ्री फायर खेलते हैं, आपने देखा होगा वीडियो में, और हम दोनों तो एक दूसरे से बात भी करते रहते हैं। तो वो इतनी तेज़ तेज़ काम कर लेता है, वो इतनी तेज़ तेज़ काम कर लेते हैं, लेकिन राइटिंग वो ना हर एक वर्ड्स को, अरे मेरा पेन गिर गया, एक मिनट गाइस, हाँ, तो वो ना हर एक वर्ड्स को इस तरह लिटरली ये ये देखिए, जैसे कि वो आर बना रहा है तो आर को यूं लेकर चला जाएगा, ये देखिए आर को यूं लेकर चला जाएगा, यहाँ तो कभी कभार आर के पीछे से यूं करके डंडी निकाल देगा। ऐसा ही ई के साथ हर एक लेटर के साथ वो करता ही रहता है, हर एक लेटर के साथ वो ये ही चीज़ करता रहता है। अब बताइए गाइस, क्या इससे उसकी उसकी राइटिंग में इसको समझ आएगी?
ऑब्वियसली नहीं आएगी, ये सबको पता है। ये राइटिंग मिस को समझ में नहीं आती, बस मिस तो आँखें बंद करके चेक कर लेती हैं। आँखें खोल के भी चेक कर लेंगी, वो सिर्फ़ यूँ करके मार्क लगा देंगी, मार्क लगा देंगी, कुछ भी चेक सही से देखेंगी नहीं। मैं मैं भी अब ऐसा ही था पहले, ना तो मैं तेज़ काम करता था और मेरी राइटिंग इतनी गंदी थी। लेकिन मैंने इन ट्रिक्स को अप्लाई करने के बाद, जैसे कि मैंने आपको बताया ना, मैंने इन ट्रिक्स को अप्लाई किया है तो मेरी राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है। ये मैं आपको गारंटीड कह रहा हूँ हंड्रेड परसेंट। आप दो तीन दिन इस ट्रिक को अप्लाई कीजिए, हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि आपकी राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी और साफ़ हो जाएगी, बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। आप तेज़ी से काम करने लगेंगे और आप साफ़ सफाई से लिखने लगेंगे, एकदम क्लीन क्लीन, बिल्कुल जिस तरह देखिए मेरी राइटिंग। मैं वर्ड्स को मिला मिला कर लिखता हूँ। अभी तो मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ इधर। तो आप मेरी राइटिंग को कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए और सुबहान की। वैसे आपको मेरी राइटिंग तो इसमें समझ नहीं आएगी, इस वाले में आपको समझ नहीं आएगी। रुकिए मैं आपको उल्टा करके दिखाता हूँ। अब आ रही है? हाँ अब देखिए। अरे नहीं नहीं, आपको अभी भी नहीं आ रही। आपको उल्टी उल्टी चीज़ें दिख रही हैं ना, मैं video बना रहा हूँ तो video में तो उल्टी दिखती है। चलिए बट एनीवेज, लेकिन मेरी राइटिंग है बहुत ज़्यादा साफ, आप देख लीजिए मेरी राइटिंग है। अरे मैंने तो उल्टा ही बना दिया। सी, मेरी राइटिंग बहुत साफ है कॉपी में, कॉपी में मेरी राइटिंग बहुत साफ है। तो ऐसी एक नोटबुक की है। तो अब बढ़ते हैं, आप अपनी कैसे राइटिंग को तेज़ कर सकते हो। तो मैंने तेज़ करने को तो बता दिया। अगर कुछ लोग हैंड से काम करते हैं ना, हैंड से उनसे ये नहीं आ रहा। अगर आप दो तीन दिन बैठोगे अपने इसी से प्रैक्टिस करते रहोगे, स्टार्टिंग में तो आपसे कुछ भी नहीं लिखा जाएगा। मेरे साथ भी हुआ था, मैंने दो तीन दिन प्रैक्टिस की तो मेरे से अब इसी से लिखता हूँ मैं, इसी से मैं लिखता हूँ, इसी से मैं ए बनाता हूँ, अपना नाम लिखता हूँ, कुछ भी इस, इसी इसी मूव करता हूँ मैं। हैंड को इस तरह मूव नहीं करता, हैंड को नहीं करता मैं मूव। दो तीन दिन आप बैठिए, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। लेकिन जो लोग प्रैक्टिस नहीं करना चाहते, इतना टाइम नहीं है, और अगर उनसे लिखा भी नहीं जाता फिर भी, तो वो अपना हैंड से लिख सकते हैं, हैंड से इस वाले विड्थ से, लेकिन उन्हें फिर बिल्कुल आराम से करना है। दो तीन दिन तक उन्हें आराम से करना है और उनकी राइटिंग जो है तेज़ी से होती जाएगी। अब आपको तेज़ी से करना है, मैं आराम से कर रहा हूँ लेकिन आपको तेज़ी से करना है। तो आप जब बोर्ड पे देख रहे हो, बोर्ड पे देख रहे हो, तो आपको बस आपके ब्रेन को ये होना चाहिए कि अब काम करना है। जिस तरह हमारी क्लास में मिस आती है, अब बस मेरे दिमाग में एक ही बात चल रही होती है, काम काम काम, कि अब काम करना है। क्योंकि पीरियड ओवर हो जाता है हमारे यहाँ, तो जैसी कोई मिस आती है वो मिटा देती है। भाई हमारे स्कूल में यही होता है, जैसी कोई मिस आएगी वो मिटा देगी।
तो इसलिए मैं बहुत जल्दी जल्दी काम करता हूँ, बहुत जल्दी जल्दी मैं काम करता हूँ और वो भी एकदम ध्यान से सोच समझ के करता हूँ, सोच समझ के। जैसे मिस ने बोर्ड पे उतारा, अरे मैं अभी ऐसे कुछ भी बोल देता हूँ, ए बी सी डी उतारा। आप मान लो कि मेरे स्कूल में तो ए बी सी डी नहीं उतारे, आप मान लो कि मिस ने बोर्ड पे ए बी सी डी तक उतारा, ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी तक मिस ने उतारा। अब मैं बताऊँ कितने वर्ड्स लिख अपने दिमाग में याद कर लेता हूँ। मैं पढ़ता भी रहता हूँ, काम भी करता रहता हूँ और उन वर्ड्स को याद भी करता जाता हूँ। फिर बाद में जब मैं ट्यूशन जाता हूँ तो ट्यूशन में मैं बहुत जल्दी टेस्ट देकर घर भी आ जाता हूँ, तो इसलिए मुझे याद भी हो जाता है और मेरी तेज़ी से राइटिंग भी हो जाती है। अब हम बढ़ते हैं, अब अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे स्टेप पे, हाउ टू इंक्रीज राइटिंग, कि आप अपनी राइटिंग को साफ कैसे कर सकते हो, बिल्कुल साफ आराम से। तो आपको सबसे पहले, और मैं आपको अभी एक जल्दी करने का एक और तरीका बताऊंगा। तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको एक ये लेना है। ये मैं स्कूल में सुभान को सिखाता लेकिन वो सीख नहीं पाता। तो सुभान अगर ये video देख रहे हो तो ये देख लो, अगर ये video तुम देख रहे हो तो ये भी देख लो किस तरह करते हैं, इससे तुम्हारी राइटिंग तेज़ भी हो जाएगी। वैसे तो तेज़ है और हो जाएगी, और साफ भी कर लेना, सही है। तो आपको यूं करना है, फिर इन दो उंगलियों को खोलना है, फिर ये जो सिर्फ इन दो उंगलियों को ही खोलना है, इस हाथ की भी और इस हाथ की भी। फिर आपको ये जो थंब पे इस वाली उंगली पे रखना है और ये वाली उंगली को इस वाले थंब पे रखना है, इस तरह करते जाना है। जितना फास्ट आप करोगे उतनी तेज़ी से आप लिख सकते हो। देखो गाइस, आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा होगा मैं कितना फास्ट कर रहा हूँ। जब स्टार्टिंग हुई थी ना, मैं इस तरह, आप देख रहे हो, इस तरह करता था, लेकिन भाई जैसे जैसे बढ़ता गया, भैंस की ये देखो पूरा रिकॉर्ड ही फाड़ दिया। तो देख लिया आपने, यही करना चाहिए। एंड अब दूसरी ट्रिक, आपको ये जो है ना, अपने अगर आप स्कूल में बैठे हुए हो तो रिलैक्सेबल, ये या तो आप हाथ से, या तो बिना इस रबर बैंड चाहिए होती है इसके लिए, लेकिन अगर आपके पास स्कूल में नहीं है तो आप इसी तरह कर लो, यूं हाथ लो इस तरह और इसको यूं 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 करो, इस रिलैक्स एकदम। इससे होगा क्या, आपकी पेंसिल का पकड़ने का एंगल सही होगा और आप पेंसिल से एक बार ऊपर भी जाकर देख लेना और एक बार नीचे भी आकर देख लेना। इससे आप बिल्कुल सही से पेंसिल पकड़ोगे और जल्दी जल्दी करोगे। एंड मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा स्कूल में, ये सुबहान भी करते हैं पक्का। ये जैसे कि ये मेरी नोटबुक है, इस तरह इस तरह हल्का सा यूं घुमा लेगा और यूं यूं करता रहेगा। इससे काम सीधा तो हो जा, हो जाता है, इससे काम सीधा तो हो जाता है, लेकिन थोड़े बहुत वर्ड्स, बहुत ज़्यादा वर्ड्स आपके हवा में उड़ने लगते हैं, जो कि मिस को बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और मिस उसे टेस्ट में हमेशा इसीलिए पेरेंट्स सिग्नेचर लाने को बोलती हैं, जिसकी वजह से उसे डांट भी पड़ती है। तो आपको अपनी नोटबुक या फिर नोटबुक या फिर कॉपी डायरी को इस तरह यूं टेढ़ा, इस तरह टेढ़ा वेढ़ा नहीं करना, एकदम सीधा।
और अपने हैंड को भी एकदम से स्ट्रेट कर कर लिखना। आपकी बॉडी का स्टाइल भी बिल्कुल सही होना चाहिए। सही है ना गाइस? आपकी बॉडी का स्टाइल भी बिल्कुल सही होना चाहिए। एंड अब मैं आपको बताता हूँ इससे होएगा क्या। ये जो मैंने आपको अभी कहा था ना, इससे होएगा क्या? तो इससे होएगा ये, पहली बात तो आप इससे आपके मसल्स काम करने के लिए और ज़्यादा रेडी हो जाएंगे, मतलब कि वो काम करने के लिए पूरे रेडी हो जाएंगे, वो जल्दी जल्दी हाथ चलाने लगेंगे एकदम साफ राइटिंग में। और इससे आपका ब्रेन भी इससे आपका ब्रेन भी जल्दी जल्दी चलने लगेगा, यानी कि भागने लगेगा काम के पीछे। इसे कहते हैं ट्विंकलिंग द थंब एक्सरसाइज, इसे यही कहते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो गाइस अब मैंने बहुत सारे बच्चों के स्कूल में देखा है, जब उनका पेपर या फिर एग्ज़ाम वगैरह हो जाता है, मिस कहती है नोट्स बना लो, तो वो आप ही के लिए कहती है ताकि आपकी राइटिंग और ज़्यादा साफ हो। और मैं नोट्स बना लीजिए या तो राइटिंग कर लीजिए एक पेज रोज़ बैठ के, जिस भी चीज़ की आपकी राइटिंग गंदी है, एक पेज उर्दू की राइटिंग कीजिए, इंग्लिश की कीजिए, मैथ्स में तो होती नहीं है उर्दू या फिर इंग्लिश, जिस जिस चीज़ की भी आपकी राइटिंग गंदी है ना, रोज़ एक पेज राइटिंग कीजिए और एकदम सोच समझ कर, ताकि ताकि आप एकदम से सीख जाएं कि किस तरह राइटिंग करनी है, एकदम आराम आराम से करनी है आपको राइटिंग। एंड एग्ज़ाम से पहले या फिर काम करने से पहले अगर आपके स्कूल में अलाउड हो कि पेपर की बैक साइड पे जो खाली साइड होती है उधर कुछ कर लो, या तो कुछ कुछ बच्चों के पेपर में वो खाली साइड होती नहीं है, कभी कभार ही होती है, तो आप एक कॉपी लीजिए और उसमें ये वाली एक्सरसाइज कर लीजिए जब स्कूल आइएगा। ये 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 देखिए, या तो आप इस तरह लाइनें खींच लीजिएगा और एक ये वाली और एक ये वाली, इस टाइप की एक्सरसाइज आप कुछ कर लीजिएगा। इसी तरह टेढ़ी मेढ़ी लाइन, थ्री को इस तरह इस तरह करके गोल गोल, थ्री को इस तरह लीजिएगा, थ्री को, और यूं गोल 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 बनाती जाएगा। इससे आराम आराम से कीजिएगा, ये तो मैं ऐसे ही कर रहा हूँ, आपको एकदम आराम आराम से करना है, जिससे आपका ब्रेन काम करने के लिए रेडी हो जाएगा, वो समझ जाएगा कि अब काम करना है, तो फिर आपका हाथ और तेज़ी से चलने लगेगा, आपका हाथ और तेज़ी से चलने लगेगा। तो चलिए गाइस आज की इस वाली video में इतना ही, मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट video में, जब तक के लिए take care everybody and bye bye. And मुझे पक्का पता है जिनकी राइटिंग ख़राब है इस चीज़ को करके उनकी राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा। तो प्लीज़ आप दो तीन दिन बैठिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए, आपकी राइटिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। बाय बाय, मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट video में। एंड कमेंट्स में जाकर बता दीजिएगा कि नेक्स्ट video कौन सी डालूं, या तो कोई इन्फॉर्मेशन की डालूं या तो गेमिंग की। Bye bye.